जि और अरंग्जेब वो मराटो ने मेरी गोराउंक केल खिला दिया कि यह पस्सिम हाकता था अधाना जिंजी का घरा डाला ठारा महिना गेडा जलता राजयराम निकल गाल एक कि देरा साल इसने किसी से विद्वाइब नहींकि एक किले से दूछा किला दूश्रे किले से पीस इसा किला प्रिश्रा के लिए से चौदा किला यह बागता रहा है कुछ बाते और अग्जेट की ऐसी है ना जो यह साथ करती है कि आव एवरेज जो मन होता है वो भी नहीं था हूसाथ लिए नास्ते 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 टूड़ गया और तो जहें फ्रेंट्स के शिवा जी की डथ हुई 1680 में अकबर ने और नोगे के बेटे ने और अगे के खिलाफ विद्दो कर दिया और मैंने कहां कि राठरों के खिलाफ और जेव ने तो राठोरों को औरंग जेव ने अकबर के खिलाब भड़का दिया कि कोई अकबर को शरण देने को तयार नहीं तो फिर और अकबर को भड़ना पड़ा डेकन फिर तो और अजेव बर्दास्त दें नाराज तो पहले से था कि शिवा जी एक जविंदार के बेटे ने उसके सामने एक राज्य ख़ला कर दिया तो नाराज पहले से लेकिन अब उसने देखा कि यार मेरे विद्रोही बेटे को तुम शरण दोगे इतनी हिम्मत तुमारी और फिर 1681 में बैग और बैगेज लेका वो कूच करता है अब जब हो डेकन की तरह कूच करता है तो इसके दिमाग में पहली बात आता है कि ये इराक और सीरिया को ख़तम कर दो इराक कौन बीजपूर सीरिया कौन बोलकुंडव हलाकि ये राये जैसिंग ने उसे बहुत पहले दी और पॉलिशी तो इस जए ख़तम कर यार चोटे मोटे राज्यों क्यों पाल रख्यों ख़तम करो अरटों समझाव दा करो और बापस बावेलियंट लेकिन तब और अरंग जेव नहीं था नहीं था तो अपनी किसी नोबल को अपनी पूरी सेना का चार्ज दे दिया तो हो सकता वह आपको मार कर खुदी राजा बन जाए कि राजा सेना तो उसका कमांड माने की जिसके हाथ पो उसका चार्ज होगा 1681 में पहुंच गया डेकन को अब उसने नजर दोड़ाई बीजपुर और गोलकुंदा के तरफ अदल शाह को उसने में सब्सक्राइब कि बिटा तुमको तो बहुत नहीं है कि डेकन जाना उसकी मजबुरी इसलिए भी हो गया था कि गोलकुंदा जो है सुन्नी सेट शिया स्टेट सौरी शिया स्टेट शिया स्टेट शिया स्टेट पारतो भाई पड़े एक्टिव से अधना और अखन और इन तीनों में मिलकारे ट्रिपल अलाइंस बना लिया थे डेकन वीजापूर गोलकुंदा मारा था इसके बोड़े मेसेज के बाद भी लोगों ने कोई बात सुनी नहीं तो फिर अरंग ये को खोज जाना पड़ा और जब शेहंचा खुदी पहुंच दकन पूरी मुगल आर्मी उसके पीछे और 1686 में उसने बीचा पर मोड़ा दिया है कि खत्म कर दिया इराक खत्म कुदुप शाह को उसने मैसेज भेजा कि विटा कि यह तुमने काफिरों को रखा है ना काफिरों की सुनते हो इनको हटा दो नहीं तो अगला नंबर तुम्हारा ही है मदना खना सालक पर घसीट कर मारे गए लेकिन औरंग से किसी को माफ करने के मूट में नहीं था और 1687 में उसने गोल कुंटा को भी खतम कर दियो है हलागी कुदुप शाह ने बड़ी बाते मानी औरंग्जेव की लगिन वह बिल्कुल मूट में नहीं था नहीं खतम करो यह दर अमेशा के लिए खतम कर दो और इस तरह से धक्कन पर अब मुगल सुप्रमैसी मुगल वर् और मरथा में को कमभाजी की 1689 में औरंग जेव ने शमभाजी को पकड़ लिया संघरामेश वहह पर और गदिवा संबस्यूंच को पकड़ लिया वा इसने क्या कि और अजेव ने शाय किसी व्यक्तिकत कारणों से धार्मिक करणों से गार्णि के शामभा जी ने और एंग को प्रिपोस किया कि दोको तुम लोग मलेच हो मलेच दंदे लोग हो कर्वर्ट हो जाओ धरम बदल लो कि यह बात अगर उसनों अकपर से कही होती तो एक बार अकपर महत भी कर देता समझा हुआ आदमी था सुल्जा हुआ आदमी था कि अगर आप यह बात और अंग्जेव से कह रहे हो और अंग्जेव ने शंभा जी की हप्ट्या कर ला हुआ है कि चलो कि मार दिया फिर आपने बड़ापन का परिचे नहीं दिया आप पोरस की तरह सिकंदर ने जैसे पोरस को प्षोड़ा था आप छोड़ देते समझाता कर लेते समझाते हैं कि बेटा देखो तुम्हारे अब्बा हमारे ठीक है दुश्मनी थी वह रामाधीर सिंग ने गैंक रहे पाइश्वासे पूर पाट्टू रहा धीर सिंग बुलाते हैं फैजल को देखो फैजल हमारा तुम्हारा कोई दुश्मनी है नहीं कि अब ने अब्बा को कहे मारते हैं तो लगर हम नहीं मारते तो हमको मारते और कौन मरना चाहता है कि अब क्या सुझ समझदारी का बात करता है रामा थेल सिंग तैदा जबता कि दुनिया में सनेमा है मुवी तब तक लोग बनते रहेंगे कि अब कि अधावासेपुर तुम्हारा कमा वहीं और जब करनी चाहिए थी शंबाजी को बुलाता इज़को बिटा कुमारे आप बस दुश्मनी चल लेकिन चलो कोई बात नहीं महारा मारा तुम्हारा और दिल्ली हमारा और शारा सम्झाओता हम पर जादा सहरा सम्झाओता है जोरती मार ने ही और दिया और दिया अजय अगे मारा तो मारा है मारा तो मारा, अब उसने डिस आप आप, आपने घरदन काट दी, राजा को गमार दी आप ले, अब बचे उसके प्रहाद है, मराटा सरदार, अब किस्ते किस से लडो गए, जैस के गेम में और मुनार्खी के गेम में कौन सबसे इंपोर्टन जा आपने दूसरी चाल में जादों को भी में मारूंगा कुछ बातें और अंजेब की ऐसी है ना जो यह साबित करती है कि एक आव एवरेट जो मन होता है वो भी नहीं था उसादमी गया तो वह आदनी बहुत परिशान था या तो आदनी बहुत दुखी था कि एवरेट एवरेट जो समझदारी होती एक राजा इतना बड़े समराजी के आप मालिक है इतना बड़ा समराजी है आपका राजा मर चुका है अब किस से लड़ो गए तुमने चेकन मेंट दें दिया करो नहीं हम तो खेलेंगे मैं सारे मराठों के किलो को कप जा करूंगा फिर वो शम्बाजी का भाईधा राजाराम उसने अपने आपको राजा घुशित कर दिया इसने सीज किया सतारों को राजाराम को भगना पड़ा राजाराम ने जिंजी में शरॉड ले लिए कि शोला से नब्वे से सत्रा सो तीन 1692 1703 लिखा है लुक में तेरा साल इस आदनी ने मराठों से कोई बात चीद बोला बात ही नहीं करना है क्यों है कि अदू मजा आने की पूरण की तरब भाकता था कि लेंए Entre-gen पथर मारते थे इसके यह प्रस्चिब कॉछनτο के लूट पॉस्टर से मातेते गए। करें अरग मुड़ा ने मरी गो रांड गेल कि ला दिया। कि जिन जीना डाला समक्यों कि फिंजी महीन न इसालता राजा रभ निकल गा है। कि लोगी अरगी कि नाष्टे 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 टूड़ गया और अजिए अजय को सम्झाने वाले थे उनको कुछ समझ में आता ही नहीं था कि परोहितों काम है बच्चों को धर्म के बारे में बताना परस कि परोहित जरूरी है अगया पक्षा मंदर जाएगा देखें का चीज्वों को कुश्चन करेगा परोहित बताएगा भगवाएं नहीं है कि बच्चा मजद जाएगा जाना ही चाहिए वाह सवाल करेगा सज्दक करना चाहिए अल्ला कौन है पूछने चाहिए उससे और जागरिक पुर्षयों काम है असलिए भारत मतलब ज्यान कुछ नहीं होगा इंडिया थोड़ा बहुत सामना करना पड़ेगा कर भारत का बुछ भी नहीं होगा पूरोना आया है भारत को कुछ भी नहीं होगा भारत मतलब ज्यान जो भी इस देश में ज्यान से जुड़ा हुआ है ज्यान के रास्ते पर चल रहा इसलिए वह देखो सिंद्ध और पंजाब अलग होकर पाकिस्तान बन गए खतम हो गए इनको नों पर्बाद हो नहीं था तो बीहों भारत से कट गए इंडिया से कटकर ये कट गए इंडिया से कटकर जी लेते भारत श्मीर फंजाबं शेंड है बंग्लदेश यहकि संस्कृती म्वारती है भारत मतलब घ्यान संतों की ऐ संस्कृत कि इन 有一 संग्षों का ऐी तौका को परिवर्तन जिवन में करंटिए को है कि पुरोहित नहीं कर पाएगा सिद्फेत इनको पता इनिंश कि इनको पता ही नहीं कि ना तो पुरोहिद कर पाएंगे ना मौलाना और जो पुड़ापे में मौलाना के साथ है है ना अरंगे आगे बाद में इसने बहुत उल्टा सीधा लिखा उनके बारे में कि अधियरा साल इसने किसी से कोई बात नहीं कि एक किले से दूसरा किला दूसरे किले से तीसरा किला तीसरे किले से चौथा किला यह भागता रहा है 1703 में डायट हो थक गया टूड गया बर्बाद हो गया सब बिग्या सर दिवाने आम था सौना चांधी जे जा राख का लुक्त घ आ का जिए था सब्सक्राइब दुखी हो गए कि यार अपना तो खर मरी रहा हमें भी परेस्यान करना उन्होंने दीरे दीरे मराटों से अंदर-अंदर समझाता कहा लिया कि यार वहां वाइटा है दौड़ा लो कि सब्सक्राइब कि लाओ चलो समझाता हो जाए अंधिन समय पर इसने मामले को रद्द कर दिया है का मुझे मराटों पर भरोजा नहीं कि अरंगे शत्रह सुपाच पर अरंगाबाद में स्थाही रूप से वह रूप बहुत तूटा और अरंगे बहुत उदास औरंगे रोता हुआ दुखी औरंगे तब उसने गुरू लेटर लिखा गुरू भूबिल सिंग उनसे आप आईये मुझे आपसे मिलना है यह कि याद आई दो ज्यान की आद आई कि यार कहीं न कहीं कोई दो गरबर चल रही है यार मैं क्यों परेशार हूं शुरुवाक से जब्दी पर बैठा भाई से लड़ता रहा है जाटों से लड़ता रहा मराठों से लड़ता रास अखिर ऐसा क्या है कि लोग मुस्ते इतना राज है कि मेरे बाबतादों भी तो इस देश पर शासंधिया कि उनके खिलाफ इतनी बगावत क्यों नहीं थी कि अधिया कि अधिया होगा और फिर से गुरु और गुरु और गोविन से इनको कहा कि आप आईये मुझे आप से मिलना है लेगिन जब तक गुरु और अरंगा बाप पहुंस्ते 1707 में कि निराश औरंग्जेव की पर जाने से पहले हलां कि उपने पूरे समराज को समाने में बड़ा सक्षम ता जब तक वो जिन्दा था यह उसकी उपलब्दी है जब तक वो जिन्दा था तक उसका समराज बचा रहा है सबसे बड़े जोटरिफिकल एरिया को उसने शासन किया इतने सारे विद्रोहों के बावजूद कहीं कुछ भी उसका बिगड़ा नहीं लेकिन समराज की जलों को खाड़ दिया है और सिर्फ अपनी गलत नीतियों की बजस्ता है कि देस्टिनी इस इकल टू डायरेक्शन है कि देस्टिनी इस इकल टू डायरेक्शन है दिशा अगर सही नहीं है तो कुछ में नहीं होगा कि अगर कि अगर कि सक्राश साथ कि और अगर कि मृत्य होगी अगर कि मरते मरते उस आदमी ने मुगल सहराज जी की जड़ों को हिला दिया तो और इसके बाद उसका बेटा बहादुर्शाह कदी पर बैठा लेकिन वह जादा देन जंदा नहीं रहा सकता और उसने गल्दी कर दी कि इतना grant दे दिया इतना बांट दिया कि तेरा करोण उपए वझे थे तिजोरी में सब बांट दिया जब बादुर्शा नहीं पैसा नहीं कि वहीं पैसा नहीं पैदा होगा थे कि इंग्मेकर और अपनी को राजा बनाएंगे नहीं लेटर मोगल्स आ गए, रही सही का सर उसने पूरी कर दी नादर्शाह ने UPSC के लिए है Best Faculties from Delhi, जहां ओजा सर की guidance में UPSC की Best Preparation होती है तो और क्या चाहिए? NCEART Basics और GS Batch के लिए Working Aspirants के लिए Regular और Weekend New Offline Batches स्टार्ट हो रही है 15 जुलाई से अगर आप IKRA IAS का Free Demo लेना चाहते हैं तो Call कर सकते है 9823256625 पर या विजिट कर सकते हैं www.iqrais.com पर एक बार फुल अड्रेस बता देती हूं IKRA IAS About Notebook Hub टुरक रोट सदाशिव पेट पूने प्रण प्रशार्ट है 16 जुल झाल सम्ने प्रण में डरेसे कादा़्त कर सकते हैं IKRA IAS Best अड़िएstrong पूने Diggले आप लेक्ते हैं झाल झाल